नमस्कार, मैं अमृता तोमर, आप देख रहे हैं news1today. बीजेपी ने Rajasthan में पहली बार विधायक बने भजनलाल शर्मा को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला लिया है। पार्टी ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो किसी पार्टी कार्यकर्ता को ही आगे बढ़ाने में विश्वास रखती है। पार्टी ने Rajasthan के साथ ही मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी नए चेहरे देने की हैट्रिक लगाई है। छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय और मध्य प्रदेश में मोहन यादव को विधायक दल का नेता चुना गया है। भारतीय जनता पार्टी ने हिंदी बेल्ट के तीनों राज्यों मध्य प्रदेश, Rajasthan और छत्तीसगढ़ में नए मुख्यमंत्री के नाम फाइनल कर दिए हैं। तीनों राज्यों में बीजेपी ने एक नए चेहरे को मौका दिया है। खास बात यह है कि इन तीनों नेताओं के नाम चौंकाने वाले रहे हैं। मध्य प्रदेश और Rajasthan में मोहन यादव और भजनलाल शर्मा का नाम दूर तक मुख्यमंत्री की रेस में शामिल नहीं था। विधायक दल की बैठक में भी दूसरी तीसरी पंक्ति में बैठे थे, लेकिन जब अचानक घोषणा हुई तो उन्हें खुद सीएम के लिए चुने जाने पर भरोसा नहीं हुआ। हालाँकि छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय की सीएम की रेस में गिने जा रहे थे। ये भी रोचक है कि तीनों नेताओं में कुछ बातें कॉमन है, यानी एक जैसे बैकग्राउंड, पृष्ठभूमि से आते हैं, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ से वर्षों पुराना जुड़ाव रहा है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में लंबे समय तक काम किया है। तीनों की उम्र भी 60 साल से कम है। तीनों राज्यों की जनता के लिए नए और अननोन चेहरे भी हैं। सिर्फ शर्मा पर एक एफआईआर है। सोशल इंजीनियरिंग के लिहाज से देखें तो तीनों राज्यों में अलग-अलग समुदाय से मुख्यमंत्री हैं। तीनों राज्यों में डिप्टी सीएम को लेकर भी जातिगत समीकरण साधे गए हैं। भजनलाल शर्मा बीजेपी ने Rajasthan का सीएम बनाया है। प्रदेश के लिए अननोन चेहरे हैं। ब्राह्मण समाज से हैं। पहली बार संगानेर से विधायक बने हैं। इससे पहले 27 साल की उम्र में दो बार गांव के सरपंच भी रह चुके हैं। राजनीति में 34 साल से सक्रिय हैं। मूल भरतपुर जिले के अटारी गांव के रहने वाले हैं। पॉलिटिकल साइंस में मास्टर्स हैं। सबसे पहले rss से जुड़े थे, वहां काफी समय तक सक्रिय रहे और जन भागीदारी निभाई। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में काम किया। कश्मीर में यात्रा निकाली, वहां उधमपुर में गिरफ्तारी हुई। अयोध्या में राम मंदिर आंदोलन का हिस्सा रहे। इस मूवमेंट में उन्नीस सौ बानवे में जेल गए थे। बाद में बीजेपी युवा मोर्चा के पदाधिकारी बने। कुछ समय बाद बीजेपी के जिला अध्यक्ष भी रह चुके हैं। फिर प्रदेश उपाध्यक्ष और अभी प्रदेश महामंत्री की ज़िम्मेदारी संभाल रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह के करीबी माने जाते हैं। शांत और सरल सहज स्वभाव के भी माने जाते हैं। मोहन यादव 58 साल, उज्जैन दक्षिण से विधायक हैं। तीसरी बार एलएलए चुने गए थे। ओबीसी समाज से हैं। पहली बार 2013 में विधायक बने थे। पिछली शिवराज सरकार में उच्च शिक्षा मंत्री थे। संघ का करीबी माना जाता है कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स से करियर की शुरुआत की है। उन्नीस सौ चौरासी में एबीवीपी उज्जैन के नगर मंत्री बने। बाद में वे एबीवीपी में ही प्रदेश और राष्ट्रीय इकाई के पदाधिकारी बने। उन्नीस सौ तिरानवे में rss में पदाधिकारी भी रहे। उसके बाद बीजेपी युवा मोर्चा में भी काम किया। साल 2000 में बीजेपी के पदाधिकारी बने। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की पसंद भी बने थे। सरल सहज स्वभाव भी चर्चा में रहता है। विष्णु साय 59 साल, बीजेपी से कुनकुरी से विधायक हैं। छत्तीसगढ़ में बड़ा आदिवासी चेहरा है। अनुसूचित जनजाति समाज से हैं। रायगढ़ से कुल चार बार सांसद भी रह चुके हैं। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में केंद्र में मंत्री रहे थे। प्रदेश में पार्टी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। दो बार विधायक रहे और 2019 में बीजेपी ने लोकसभा का टिकट नहीं दिया था। साय 1980 में बीजेपी में शामिल हुए। जमीनी स्तर पर संघर्ष किया। सरपंच से राजनीतिक करियर की शुरुआत की। सरकार से लेकर संगठन में काम किया। किसान परिवार से हैं। ये तीसरी पीढ़ी से राजनीति में है और जनसंघ से परिवार जुड़ा है। दादा उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ बावन तक विधायक रहे। बड़े पिता भी जनसंघ के समय समय उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1972 तक एमएलए रहे। केंद्र गृह मंत्री अमित शाह के भी करीबी रहे। छवि, अनुभव और स्वभाव भी सीएम के चयन में महत्वपूर्ण रहा है। तीनों नेताओं की शिक्षा की बात करें तो विष्णुदेव साय ग्यारहवीं पास है। मोहन यादव पीएचडी और एलएलबी किए हैं। भजन लाल शर्मा ने एमए किया है। संपत्ति की बात करें तो विष्णुदेव साय के पास तीन दशमलव अस्सी करोड़ रुपए, मोहन यादव के पास बयालीस करोड़ और भजन लाल शर्मा के पास एक दशमलव सैतालीस करोड़ रुपए संपत्ति है। और आगे की अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें news1today.